Hello everyone, welcome back. देखिए UPPSC PRE 2018 की आयोग द्वारा आंसर की जो है ऑथेंटिक वो आ चुकी है, 10-15 दिन हो गए हैं। अब इंतज़ार है रिजल्ट का और इस वीडियो में चर्चा करेंगे कट ऑफ पर भी। देखिए कट ऑफ पर बहुत सारी वीडियो और डिस्कशन पहले ही हो चुका है, लेकिन इस वीडियो का फोकस रहेगा पाँच ऐसे प्रश्न कौन से हैं जिस पर विद्यार्थियों द्वारा इस बार सबसे ज़्यादा आपत्ति दर्ज की गई। तो क्या इसके बाद जो संशोधित आंसर की है वो फिर से आएगी जिस दिन रिजल्ट आएगा, और, और कितने प्रश्न उसमें डिलीट कर दिए जाएँगे उस पर भी चर्चा करेंगे। तो चैनल को देखिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लेना। देखिए इसका जो रिज़ल्ट है वो 20 से 25 फरवरी के बीच आ ही जाएगा। तो चलिए फोकस करते हैं कौन से हैं वो पाँच प्रश्न जिन पर सबसे ज़्यादा जो है आपत्ति दर्ज की गई है, कितनी जाए। देखिए पहला इसमें जो प्रश्न है इसको छोड़ दीजिए। भारतीय संविधान में इसको एक मानिए, भारतीय संविधान में भारत की आधिकारिक भाषा में जुड़े प्रावधानों में संसद संशोधन कर सकती है। तो देखिए आयोग ने जो इसका आंसर दिया है वो बता देता हूँ, वो है ऑप्शन नंबर ए, अपने सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा। देखिए जो लक्ष्मीकांत की बुक है वो ऑथेंटिक मानी जाती है और भारतीय राज्य व्यवस्था के लिए, लेकिन जो उसका पब्लिकेशन है वो टाटा मैकग्रा हिल का है। अब टाटा मैकग्रा हिल की जो बुक होती हैं उनमें काफ़ी गलतियां होती हैं, प्रिंटिंग मिस्टेक होती है। लक्ष्मीकांत में भी बहुत सारी प्रिंटिंग मिस्टेक हैं। तो देखिए जो दो तिहाई बहुमत ये बहुत सारे स्टूडेंट ने मारा है, और जो सुभाष कश्यप की बुक है और जो मूल संविधान है उसमें भी दो तिहाई बहुमत द्वारा ही भारत की आधिकारिक भाषा में संशोधन करेगी संसद, यह उसमें लिखा है। लेकिन लक्ष्मीकांत के अंदर ये लिखा है अपने सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा। तो इस इसने आयोग का जो आंसर है इसमें वो अपने सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा दे दिया। तो क्या ये प्रश्न संशोधित होगा जो आने वाली आंसर की आएगी रिजल्ट वाले दिन? ये अभी तक कोई क्लियर नहीं हो पाया। क्या इस इसके ए और बी सही कर दिए जाएँगे ये भी कुछ पता नहीं है। अभी तक फ़िलहाल इसका अपने सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा ही आंसर है। चलिए अगला देखते हैं, अगला कौन सा प्रश्न है। देखिए अगला प्रश्न है ये प्रश्न नंबर दो, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित नदियों में से कौन सी पर्यावरण प्रदूषण के कारण जैविक आपदा घोषित की गई है? देखिए आयोग का आंसर है इसमें गोमती। अब बहुत सारे स्टूडेंट ने इसको क्या किया, चैलेंज किया इसको, और वो यमुना चाह रहे हैं इसका आंसर। अब देखिए प्रश्न अगर इसको ध्यान से पढ़ा जाए, प्रश्न क्या कहता है, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित में नदियों में से कौन सी नदी। अब देखिए यमुना अगर देखा जाए तो ये उत्तर प्रदेश की तो है ही नहीं, ये तो उत्तराखंड के गंगोत्री से निकलती है, वो उत्तराखंड के यमुनोत्री से निकलती है, यमुनोत्री से यमुना निकलती है और गंगोत्री से गंगा निकलती है।
यहाँ गोमती ऐसी नदी है जो उत्तर प्रदेश से ही निकलती है, उत्तर प्रदेश के अंदर ही विलीन हो जाती है, दूसरी नदी में समा जाती है। अब यहाँ पूछ कहा इन्होंने जैविक आपदा घोषित कर दी गई है। तो देखिए जो जैविक आपदा अगर देखा जाए तो वो यमुना ही है, क्योंकि यमुना के अंदर इतना पोल्यूशन है, उसका जो वाटर फ्लो है पूरा ना के बराबर हो गया है। तो मृत इसको कहा जा सकता है, जैविक आपदा भी इसको कहा जा सकता है। गोमती में इतना पोल्यूशन नहीं है जितना यमुना में, लेकिन अगर प्रश्न को अच्छे से देखा जाए उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित में से कौन सी नदी, तो ये यमुना तो यहीं कट जाता है। अब इन तीन में से आंसर होना चाहिए। तो जो आयोग ने आंसर दिया है इसका वो गोमती दिया है और ये गोमती ही इसका सही आंसर है। विद्यार्थी यमुना को चैलेंज कर रहे हैं और इससे कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि प्रश्न अगर जिसने अच्छे से पढ़ा होगा उत्तर प्रदेश की कौन सी नदी, ये उत्तर प्रदेश की नदी तो है ही नहीं। जैविक आपदा घोषित कर दी है और गोमती न्यूज़पेपर में भी था उत्तर प्रदेश से, जो कुछ न्यूज़पेपर में करंट अफेयर से रिलेटेड, तो इसका आंसर संशोधित नहीं होगा और ये गोमती ही रहेगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश की नदी यमुना नहीं है। यमुना यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है जो उत्तराखंड में है। हाँ, जैविक आपदा है ये, लेकिन ये यूपी में जैविक आपदा नहीं है, ये दिल्ली आते आते मृत हो जाती है और इसका वाटर फ्लो जो है वो पूरा शून्य हो जाता है और बहुत कचरा इसमें, जो पानी है इसका नीले से पूरा काला हो जाता है। तो चलिए अगले पर चर्चा करते हैं। इसका आंसर तो बदलने वाला है नहीं, अगर संशोधित आंसर की भी आएगी तो इसका गोमती ही आंसर रहेगा और ना ये प्रश्न डिलीट होगा। अगला देखते हैं, अगला कौन सा प्रश्न है। अब देखिए तीसरा प्रश्न ये है, कुछ घटनाएँ दे रखी हैं, पहला सरीसृप, पहला कीट, कवच वाले कीट और पहला स्तनधारी। देखिए इस तरह के जो प्रश्न आते हैं उनको ये देखिए एक कोड होता है इसका, आप परम जैसे ये लिखा है P A R A M, अगर इसको देखा जाए परम तो पी से पिसेस सबसे पहले आई, पिसेस मतलब मछली आई सबसे पहले पानी में इनकी उत्पत्ति हुई। उसके बाद ए से एम्फीबियन आए, एम्फीबियन कौन होते हैं, उभयचर, मतलब जो जल और स्थल दोनों पर रहते हैं। उसके बाद रेप्टाइल्स आते हैं, रेप्टाइल्स मतलब सरीसृप, जैसे सांप हो गया और छिपकलियाँ हो गई। उसके बाद आए एवीज मतलब पक्षी वर्ग, पक्षी वर्ग तोता मैना कबूतर। उसके बाद मैमल्स आए, कुत्ता बिल्ली मनुष्य हाथी घोड़े, ये सब मैमल्स के अंदर आते हैं और चमगादड़ भी। तो इस तरह से अगर इसको क्रम निकाला जाए तो इसमें देखिए ऑप्शन जो यहाँ दे रखे थे, उपर्युक्त घटनाओं को पृथ्वी पर उनके उत्पन्न होने के कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ कुछ कूट दे रखे थे देखिए, तो सबसे पहले दे अगर लास्ट में देखा जाए तो मैमल्स मनुष्य सबसे बाद में आएगा, तो तीन तो इसको पहले काट दीजिए। अब देखिए इन तीनों में से द्वंद्व है, क्योंकि तीनों में सबसे लास्ट में स्तनधारी कर रखा है। उससे पहले सरीसृप में देखा जाए तीसरे में क्या है देखते हैं, कवच वाले कीट और सरीसृप को इन्होंने पहला माना है। तो यहाँ देखिए सरीसृप तो पक्का मैमल्स के बाद ही आएगा, तो ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा। अब इन दोनों में से आंसर होगा, इन दोनों में से। अब आयोग ने इसका आंसर जो दिया है वो तीसरा दिया है और बहुत सारे स्टूडेंट ने यहाँ दूसरा भी मारा है। तो इसको देखते हैं दूसरा तीसरा में क्या है। तो दूसरे में देखिए पहला कीट है और तीसरे में कवच वाला कीट है। अब पहला कीट जो इंसेक्ट होते हैं वो तो आर्थ्रोपोडस होते हैं, जितने भी होते हैं कीट पतंग जो होते हैं। लेकिन कवच वाले कीट क्या होते हैं ये किसी को समझ में नहीं आया और इसी की वजह से काफ़ी गलतियाँ इसमें हो गई हैं। अब कवच वाला कीट अगर उभयचर होगा और जो पहला कीट आर्थ्रोपोडा है वो भी अगर उभयचर होगा, तो ये दोनों प्रश्न देखा जाए तो ये गलत दे दिए यहाँ पर, क्योंकि ये तो दोनों पहले आ रहे हैं, एक साथ आ रहे हैं। तो इसका आंसर क्या संशोधित होगा दोबारा या नहीं होगा यह अभी तक पता नहीं है। फ़िलहाल इसका जो आंसर है वो सी है, मतलब सबसे पहले कवच वाले कीट आएंगे, उसके बाद पहला कीट आएगा, उसके बाद स्तनधारी आएगा, उसके बाद मैमल्स आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कौन सा है। देखिए यह बहुत विवादित प्रश्न है। नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? देखिए वाटरफॉल, इसमें ये दोनों तो बहुत एक परसेंट ही मारे होंगे, जोग और कुंचिकल। आयोग का आंसर बता देता हूँ, आयोग ने यहाँ आंसर जो दिया है वो कुंचिकल दिया है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ने यहाँ जोग मारा है। कहाँ पर है? कर्नाटक में। देखिए जो वाटरफॉल, जो वर्ल्ड वाटरफॉल रिपोर्ट है जिसमें हाईएस्ट जो वाटरफॉल उसमें संकलित हैं, तो उसमें देखिए कहीं भी कुंचिकल का नाम नहीं है, उसमें जोग का नाम है। अब नाइन्थ क्लास और इलेवेंथ क्लास की जो एनसीईआरटी है उसमें भी जोग को ही हाईएस्ट वाटरफॉल माना है इंडिया का, लेकिन कुछ ऐसी सोर्सेज हैं, कुछ ऐसी बुक हैं जहाँ पर कुंचिकल जलप्रपात मार रखा है और आयोग ने भी इसका आंसर कुंचिकल ही दे दिया है। तो ये प्रश्न पूरा का पूरा या तो ए और बी इसके दोनों आंसर हो जाने चाहिए संशोधित आंसर की में, या फिर इसको डिलीट कर देना चाहिए। अब देखते हैं आयोग की संशोधित आंसर की क्या कहती है, अगर आती है तो। अगला प्रश्न इसमें देखते हैं, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2015-16 के अनुसार वर्तमान में भारत की कुल प्रजनन दर क्या है? तो देखिए इसका जो आंसर है वो यहाँ 2.4 और 2.2 में द्वंद्व है और आयोग ने जो इसका आंसर दिया है वो 2.2 दिया है। देखिए जो योजना और कुरुक्षेत्र आती हैं उसमें काफ़ी जो आंकड़े होते हैं वो सटीक रहते हैं, वो सीधे गवर्नमेंट की जो वेबसाइट होती है वहाँ से कॉपी करते हैं। तो उसमें भी उस इसका आंसर 2.2 दे रखा है जो प्रजनन दर है भारत की 15-16 के अनुसार। लेकिन कुछ ऐसी सोर्स हैं जो अननोन राइटर्स और करंट अफेयर्स की बुक में उनमें 2.4 दे रखा है, तो इसी वजह से 2.4 2.2 में यहाँ द्वंद्व है। लेकिन आयोग ने जो इसका आंसर है 2.2 कर रखा है और बहुत सारे स्टूडेंट ने ये क्वेश्चन भी चैलेंज किया है। मेरे को नहीं लगता है कि ये प्रश्न संशोधित होगा या डिलीट होगा या इसका आंसर ए और बी दोनों दिया जाएगा।
तो इसका आंसर जो 2.2 ही होना चाहिए, इसको चैलेंज करने की ज़रूरत नहीं थी। तो देखिए सारे के सारे ये पाँच प्रश्न थे जिन पर डिस्कशन हो गया, एक ये हो गया और अगला दूसरा कौन सा, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया और पांचवा ये हो गया। तो देखिए पाँच प्रश्नों में छात्रों को बहुत द्वंद्व है और इनमें से संशोधित अगर हो पाएंगे तो एक तो ये हो सकता है या डिलीट हो सकता है। इसकी उम्मीद तो ना के बराबर है, क्योंकि यहाँ यमुना उत्तर प्रदेश की नदी नहीं है, गोमती उत्तर प्रदेश की नदी है। आगे और बात की जाए तो ये संशोधित हो सकता है, इसको डिलीट किया जा सकता है, इसके जो आंसर हैं वो बी और सी दोनों हो सकते हैं। इसको डिलीट किया जा सकता है अगर संशोधित आंसर की आती है तो इसको डिलीट किया जा सकता है। मतलब इन पांच प्रश्नों में से तीन प्रश्नों का झोल है जिनको डिलीट भी किया जा सकता है और जिनके ए और एक से ज़्यादा दो ऑप्शन सही किए जा सकते हैं। तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताइए। अब देखिए जो कट ऑफ बनती है, कट ऑफ अगर थोड़ा देख लिया जाए तो CSAT में तो जो इस बार CSAT की जो आंसर की आई है आयोग की, उसके बाद बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं वो देखिए इकतीस से बत्तीस के बीच में हज़ारों की संख्या में यहाँ लटके पड़े हैं, तो इससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। और जो इसकी कट ऑफ अगर मान ली जाए तो जो एक सामान कट ऑफ जाने वाली है इसकी वो 80 से 84 के बीच, अगर इसके बीच में किसी के हैं तो वो अपने आप को सेलेक्ट ही माने, क्योंकि इतनी ही कट ऑफ जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। लड़कियों की 78 तक रह सकती है, 76 से 78, और बाकी अपनी कैटेगरी के हिसाब से थोड़ा थोड़ा और कम कर लो। तो 80 से चौरासी के बीच कट ऑफ जा रही है और 20 से 25 के बीच इसका जो रिज़ल्ट आ जाएगा। कमेंट्स में कमेंट करके ज़रूर बताना आपकी राय क्या है, और जो इन प्रश्नों के उत्तर क्या यही रहने चाहिए थे या चेंज होने चाहिए थे, संशोधित आंसर की में कौन से डिलीट हो सकते हैं, और क्या ऐसा है कि संशोधित आंसर की आएगी ही नहीं, यही लास्ट आंसर की थी आयोग द्वारा। और अपनी राय दीजिए कि वीडियो कैसा लगा, शेयर कर देना वीडियो को, अगर पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर करना मेरे लिए। धन्यवाद।